चौदान लाख कुछ हजार रुपे की जो राशी है उसकी रेनिंग पेमेट कर दी गई जो कि ये तो गाउं की अमानत है एक भी वहां बलोक नहीं एक भी इंट नहीं एक भी रोडा नहीं कोई जिम का समान नहीं ये सीधा सीधा हम ये कहते हैं कि इसमें फ्रॉड है चौदान लाख बत्तियार पांच सो तीस रुपे इनने पहले ही निकलवा लिये वहां पर नहीं लगा कुछ भी जो इननों पहले एक गली बनाई हुए पर ला उसकी पेमटिन नों कर लोगो पास सारे सबूत हैं उनकी पेमटिन निकलवा लिया जारी हम सरपंच सभी उपाई की अमानत है जब तक नई पंचैते नहीं बनती तब तक हम ऐसी राशी जो गाउं की ठेके से जमीन से और इन सोर्सिस से पैसा आया है इनको इस्तेमाल करना बिल्कुल गैर कनूनी है गल्द तरीके से इसको इस्तेमाल किया जाता है और दूसरी बात जिस कारे के लिए ये र करते हैं कि इसमें फ्रॉड है और इसमें कहीं न कहीं जो क्रॉप्शन की है गंद आ रही है कितनी लिमिट है सर बीडियो दुवारा पैसे निकलवाने की और क्या देशा सरकार दुवारा 25,000 रुपए चाहे वो सरपांच हो चाहे बीडियो हो 25,000 रुपए मैंटेनेंस के ल नहीं है और ऐसे ऐसे ब्रस्टा चार के मामले बाहर निकल के आ रहे हैं ऐसे ऐसे पैसों का दुरूपयोग हो रहा है पंचाहितों का जैसे आगे पंचाहिते बननी नहीं है ऐसे पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है जैसे आगे पैसा का जरूरत नहीं है हम आज भी उस बात पे खड़े हैं कि जब तक नहीं पंचायते नहीं चुनी जाती इन बातों पे पूरा पैरा देंगे पंचायतों का पैसे का दुरुपयोग नहीं होने देंगे जो अधिकारी इसमें समलित होंगे उनकी आज शिकायत उपायुक्त महोदया के पास आए हैं, उपायुक्त महोदया पर हमें पूरा भरोसा है, कि वो इसकी निस्पक्स जांच करवाएंगे, जो दोसी होगा, उस पर कारवाई होगी, अगर ऐसी बात आती है, कि यहां से भी हमें नैय नहीं मिलता, तो आगे के द में एक डेरा गर्दा सिंग पड़ता है वहां पे थोड़ा सा काम होना था हमने वीडियू साफ से रिक्वेस्ट करी कि यह हमारा काम कुरा दो एक कम्यूटी हाल बनाना है वहां और एक ओपन जिम लगानी है एक पार्क बनानी है एक जगा पे एक किला एकड़ जमीन लेकर उस नहीं हम सब की तो वहां 14 लाख बत्ति यहार 530 रुपे इन ने पेले निकला लिए वहां पर निन लगा कुछ भी जो इन्होंने पहले एक गली बनाई हुए पर लाँ उसकी पेमयटी नों कर लिए उनकी पेमटीर निकला लिया है इसमें कुई काम निकारा और तो उसकी जिन लगाने है लेडि़ीज के लिए और एक ट्रेक पनाना है लेडिज के लिए शेर करने के लिए क्या कारभाई कि इस मामले में अब सिकायध खाइब दीए आज हम आये हैं कल चुटी थी बखरीद की चुटी थी आज हम डीची साब के पास आये हैं अब सारे सरपंच भी आया है और गावासी भी आया है अब हम दिशी साब से मिलेंगे उसे मेरा नाम वीरपाल कॉर है मैं ग्राम पंचाय देरा गुद्दा की सरपंच हूं तो मैं यह क्या वाक्या सामने आया है गाव में जो फर्जी वाड़ा गोटाला हुआ उसके बारे में क्या कुछ जान कर देना चाहिए देरा गर्जा सिंग है वो भी हमारी पंचैत में ही आता है तो उसमें क्या किया है वीडि वीडियो ने 14, 3000,000 की पेमेंट निकलवा ली गई है और इसमें जो पेमेंट जो निकलवाई है वो बिना मतलब कोई भी रनिंग निकलवा लिया कुछ भी उदर मैटेरियल हमने जो बनन्वाना था डेरा गर्जासिंग में कॉम्यूनिटी हॉल जिम कुछ भी वहां पर भी नहीं क्या पूरा मामला यह कल राज अकबारों में पड़े हैं मामला और ऐसा करया काम मौके भी नहीं तो इसकी जांच कराएगा इसकी कितनी लीमिट है जो बीडियो कर सकते हैं पैसे निगलवा सकते हो अलग-अलग है उसमें अगर कोई है उसके लिए पट्टी हजार है और फंडी इसके इसाब से अलग कम यह जादा उसका है जो सब्सक्राइब निकल वाले निकल वाले हैं तो जो एडिशनल चीफ सेक्टरी के जो आदेश आया उनकी कोडिंग क्या वो सही है सही पैसे मां उसमें देखे कि उसका अगर उसमें च जांच कराएगे हम जांच के लिए भी कोई कमेटिक अधित की है ने अभी कोई ऐसा ना तो लिगीद में आया और इस्व अकभार की वर्जनल को ले कि यह वहां सब्सक्राइब कराने के बाद जो तर्था सामना है उसके अक्षन लिए जाएगा